Hello everyone, welcome to the drill master. आज के हमारे इस वीडियो लेक्चर में हम ये जानने वाले हैं कि lime चैप्टर की क्या इंपॉर्टेंस है हमारे लाइफ के एस्पेक्ट्स में। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंस है lime चैप्टर की, ये तो आप जानते ही हैं ऑलरेडी, लेकिन इसके साथ-साथ हम इसकी इंपॉर्टेंस जानेंगे हमारी डेली लाइफ में, और साथ में हम ये भी समझेंगे कि lime जैसे और कौन-कौन से Binding Materials होते हैं, और साथ में हम ये भी समझने वाले हैं कि lime को किन सोर्सेज से पाया जाता है और Limestone में कौन-कौन से और इंग्रेडिएंट्स मौजूद होते हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट्स मौजूद होते हैं जो फर्दर हेल्प करते हैं बाइंडिंग में। सो, इसके साथ-साथ इन सभी टॉपिक्स को जो हम आज डिस्कस करेंगे, इनसे जो पूछे गए previous year में क्वेश्चंस हैं उनको भी लास्ट में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, एंशिएंट हिस्ट्री में कंस्ट्रक्शनल वर्क के लिए lime को एक बहुत इंपॉर्टेंट Binding Material या बिल्डिंग मटेरियल माना जाता था, because इसको यूज़ करते हुए हमने मैक्सिमम कंस्ट्रक्शन की है एंशिएंट हिस्ट्री में। चाहे हमारे इंडिया में आप ताजमहल देखिए या इसके अलावा बहुत बड़े-बड़े टेम्पल्स या फोर्ट्स, बेसिकली lime को as a binding material use करते हुए कंस्ट्रक्ट किए गए हैं। इजिप्ट में जो आप पिरामिड्स देखते हैं उनको भी हमने कंस्ट्रक्ट किया है as a lime using binding material. और रोमन एम्पायर में भी कंस्ट्रक्शनल एक्टिविटीज़ करने के लिए हम as a binding material lime का ही प्रयोग किया करते थे। सो, ऐसा नहीं है कि हम आज के समय पे सिर्फ और सिर्फ lime का ही प्रयोग करते हैं। आज के दौर में हम ज़्यादातर कंस्ट्रक्शनल वर्क के लिए सीमेंट का यूज़ करते हैं। सो, आप सोचेंगे कि lime अगर इतना एक्सटेंसिवली यूज़ किया गया था एंशिएंट हिस्ट्री में as a constructional building material, तो आज इसका यूज़ क्यों नहीं किया जाता? दोस्तों, आज भी इसका यूज़ किया जाता है, बट वहीं पर जहां पर lime लोकली अवेलेबल हो। जहां पर लोकली अवेलेबल नहीं होगा lime, वहां पर इसको यूज़ नहीं किया जाता है, because lime की वजह से जो स्ट्रेंथ और हार्डनेस प्रॉपर्टीज़ अचीव होती हैं कंस्ट्रक्शनल बिल्डिंग मटेरियल की, उसको अचीव होने में काफ़ी समय लगता है। बट सीमेंट की वजह से जो स्ट्रेंथ और हार्डनेस चाहिए हमारे स्ट्रक्चर को, वो बहुत जल्दी अचीव हो जाती है। So that's why fast construction करने के लिए हम सीमेंट का प्रयोग करते हैं, बट जो lime को यूज़ किया जाता है उसकी वजह से भी हम स्ट्रक्चर बना सकते हैं।
लेकिन ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि lime की वजह से जो ड्यूरेबिलिटी करैक्टरिस्टिक्स हैं हमारे बिल्डिंग मटेरियल में वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, because lime provide the durability characteristics to the building material. इसी वजह से आज भी एंशिएंट स्ट्रक्चर्स वैसे के वैसे ही हैं जैसे वो एंशिएंट हिस्ट्री में थे। और साथ ही साथ आप लोगों को मैं बताऊं कि ये जो कंस्ट्रक्शनल फील्ड में lime का यूज़ है, इसके अलावा हमारे डेली लाइफ में भी lime का बहुत यूज़ किया जाता है। Lime को हमारे बॉडी के लेवल पे, बायोलॉजिकल लेवल पे भी यूज़ किया जाता है। हम जो कैल्शियम टेबलेट्स का इंटेक करते हैं उसको बनाने के लिए lime का प्रयोग किया जाता है। आप जो डेयरी प्रोडक्ट्स इंटेक करते हैं उसमें भी कैल्शियम की मात्रा होती है, यानी कि lime की मात्रा होती है। और इसके अलावा हम अपने बॉडी में कुछ भी जो भी खाते हैं, चाहे वो फूड हो, चाहे वो फ्रूट्स हों, चाहे वो वेजिटेबल्स हों, उनके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स और विटामिन्स हैं वो हमारे बॉडी में तब तक एब्जॉर्ब नहीं होंगे जब तक हमारे बॉडी में कैल्शियम की मात्रा प्रॉपर ना हो, because calcium provides the growth hormones in our body. हमारे बॉडी की ग्रोथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कैल्शियम। और इसके साथ साथ हम कैल्शियम को यूज़ करते हैं, यानी कि lime को यूज़ करते हैं एग्रीकल्चर इंडस्ट्री में भी। एग्रीकल-, एग्रीकल्चरल इंडस्ट्री में हम देखेंगे कि जो खाद बनाने के लिए हम बेसिकली वहाँ पर यूज़ करते हैं lime, because lime provides the proper growth to the plants and trees. Plants में और जो ट्रीज़ में जो खाद डाली जाती है उसमें बेसिकली lime का प्रयोग किया जाता है। और साथ ही साथ आप लोगों को मैं ये भी बताऊं कि जो माउंटेन्स में लैंडस्लाइड होता है, सो उस लैंडस्लाइड को रोकने के लिए हम सॉइल स्टेबलाइजेशन करते हैं, और उस सॉइल स्टेबलाइजेशन करने के लिए हम lime का प्रयोग करते हैं एज अ एजेंट। Then उसके अलावा हम lime का प्रयोग करते हैं सीवेज ट्रीटमेंट में भी। सीवेज ट्रीटमेंट में जब हमको प्रॉपरली प्यूरिफाई करना होता है सीवेज को, तो हम वहाँ पर lime का यूज़ करते हैं एज अ प्यूरिफिकेशन एजेंट। आप रिवर्स में भी इसका यूज़ देखेंगे, कुएं के जो पानी को जब साफ किया जाता है तो वहाँ पर lime का प्रयोग किया जाता है एज अ प्यूरिफिकेशन एजेंट। इसके अलावा कंस्ट्रक्शनल फील्ड में हम सिर्फ और सिर्फ कंक्रीट बनाने के लिए ही नहीं, हम प्लास्टरिंग करने के लिए भी यूज़ करते हैं lime का। हमें प्रॉपर जब प्लास्टरिंग करनी होती है या जो प्रॉपर ओर्नामेंटल वर्क्स के लिए डिज़ाइन प्रोवाइड करना होता है अलग-अलग तरीके का, तो हम lime का प्रयोग करते हैं। प्रीवियस चैप्टर में भी आपने देखा था कि हम जब मेजनरी सीमेंट बनाते हैं तो मेजनरी सीमेंट में हम lime की मात्रा को और सीमेंट की मात्रा को इस तरीके से मैनेज करते हैं ताकि वो प्रॉपरली वर्केबल हो सके मेजनरी वर्क्स के लिए। और साथ ही साथ आप लोग को मैं ये भी बताऊं कि lime को वाइट वॉशिंग के लिए यूज़ किया जाता है और इसके अलावा भी और भी बहुत फील्ड्स में lime का यूज़ किया जाता है। ग्लास प्रोडक्शन के लिए, स्टील प्रोडक्शन के लिए, आयरन प्रोड्यूस करने के लिए हम lime का प्रयोग करते हैं। So there are vital importance of this lime as a product, यानी कि इसको एज अ प्रोडक्ट समझें तो ये बहुत से अलग-अलग फील्ड में यूज़ किया जा सकता है because there are so many uses of the lime. So इसी के साथ साथ आपको मैं ये बता चुका हूँ कि क्या-क्या इंपॉर्टेंस है lime की हमारे कंस्ट्रक्शनल फील्ड से लेकर और भी बहुत सारी फील्ड में। सो, दोस्तों, आपको मैंने लास्ट चैप्टर में पढ़ाया था कि सीमेंट एक Binding Material है और इस चैप्टर में भी मैं आपको पढ़ा चुका हूं कि lime is also binding material. तो आप सोचेंगे कि सर ऐसे कितने टाइप के Binding Materials होते हैं। सो, उसी के लिए मैं आप लोगों को ये टॉपिक पढ़ाने वाला हूं जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि टोटल कितनी ब्रॉड कैटेगरीज में हमने Binding Materials को क्लासिफाई किया है। सो बेसिकली तीन ब्रॉडर कैटेगरीज में हमने Binding Materials को क्लासिफाई किया है। सबसे पहली है एयर सेटिंग Binding Material और दूसरी है हाइड्रोलिक Binding Materials और तीसरी कैटेगरी है ऑटोक्लेव Binding Material. सो सबसे पहली कैटेगरी की बात करें एयर सेटिंग Binding Material की, तो ये एक ऐसे प्रकार के Binding Material होते हैं जिनकी अगर हम पेस्ट बनाएं, यानी कि एयर सेटिंग Binding Material को लेके वाटर के साथ उसको मिक्स करें और उसकी एक पेस्ट बना लें, तो वो पेस्ट एयर के कॉन्टैक्ट में आके धीरे-धीरे अपनी स्ट्रेंथ और हार्डनेस प्रॉपर्टीज को अचीव करेगी। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे gypsum, acid resistant cement and quick lime are the examples of air setting binding material. आपको मैंने लास्ट लेक्चर में ये बताया था कि जो क्विक lime होता है, जैसे ही हम उसको भट्टी से बाहर निकालते हैं तो it has the tendency to form the lumps. Lumps क्यों बनते हैं? Because जैसे ही हम उसको भट्टी से बाहर निकालते हैं तो वो एयर के साथ कॉन्टैक्ट में आके लम्प्स बना लेता है, because air की वजह से वो सेट होता है। So that's why we call them as air setting binding materials. इसी के तौर पे दूसरा एक कैटेगरी है जिसको हम बोलते हैं hydraulic binding materials. Hydraulic binding materials इस प्रकार के Binding Materials हैं जिनकी अगर हम पेस्ट बनाएं, यानी कि हाइड्रोलिक Binding Material और वाटर को मिक्स करके उसकी पेस्ट बनाई जाए, तो उसको एयर के साथ साथ वाटर की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि मॉइस्ट कंडीशन की ज़रूरत पड़ेगी हार्डनेस और स्ट्रेंथ प्रॉपर्टीज अचीव करने के लिए। ये जो हाइड्रोलिक Binding Materials हैं इनको हम अर्थ सरफेस के बिलो, अर्थ सरफेस के ऊपर और वाटर में यानी कि पानी के अंदर भी यूज कर सकते हैं, because they achieve their strength and hardness in the moisture यानी कि मॉइस्ट कंडीशंस में। साथ ही साथ आप लोग को मैं बताऊं कि हाइड्रोलिक Binding Materials की जो एग्जाम्पल्स हैं they are Portland cement and its varieties and hydraulic lime. Portland cement आप जानते हैं कि कितने प्रकार का होता था, उनकी जितनी भी वेराइटीज हैं they comes under the category of the hydraulic Binding Material. जैसे कि ordinary Portland cement 33 grade, OPC 43 grade, OPC 53 grade. इसके अलावा ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के फर्दर कैटेगरीज कौन-कौन सी होती थी? जब हम पोर्टलैंड पोजोलेना सीमेंट बनाते थे तो उसमें भी ओपीसी यूज़ किया जाता था। जब हम सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट बनाते थे तो उसमें भी ओपीसी यूज़ किया जाता था। जब हम लो हीट सीमेंट बनाते हैं तो उसमें भी ओपीसी का यूज़ किया जाता है। जब हम सुपर सल्फेटेड सीमेंट बनाते हैं या हम ब्लास्ट फर्नेस स्लैग सीमेंट बनाते हैं तो उनमें भी ओपीसी का यूज़ किया जाता है। So they all comes under the category of hydraulic Binding Materials. समझे? नाउ अब मैं आपको तीसरी कैटेगरी ऑफ Binding Materials के बारे में बताने वाला हूं। जो थर्ड कैटेगरी है जिसको हम बोलते हैं ऑटोक्लेव Binding Materials. ये जो थर्ड कैटेगरी है ये स्पेशल टाइप के Binding Materials होते हैं जिनको स्पेशल कंडीशंस की ज़रूरत होती है अपनी स्ट्रेंथ और हार्डनेस प्रॉपर्टीज़ को अचीव करने के लिए। जैसे कि अगर हम ऑटोक्लेव Binding Material और मॉइस्चर यानी कि वाटर का एक पेस्ट बनाएं उनको यूज करते हुए, तो वो जो पेस्ट है it will achieve its strength and hardness properties when we put them into a particular condition. वो कंडीशन क्या है? 8 to 12 atmospheric pressure and 170 degree to 200 degree Celsius temperature. इस कंडीशन में जब हम उसको रखेंगे तो वो अपनी प्रॉपर स्ट्रेंथ और हार्डनेस अचीव करेगा। और इसके लिए हम एक प्रॉपर मशीन का यूज़ करते हैं जिसको बोला जाता है ऑटोक्लेव, जिसमें हम प्रॉपर टेम्परेचर और प्रेशर मेंटेन करते हैं जितना उसको चाहिए ऑटोक्लेव Binding Material को अपनी स्ट्रेंथ और हार्डनेस अचीव करने के लिए। समझे? और इसके एग्जाम्पल्स क्या होंगे? इसके एग्जाम्पल्स हैं सैंड, lime सिलिका और इसके अलावा पोर्टलैंड सीमेंट की कुछ वैरायटीज। जैसे कि पोर्टलैंड सीमेंट की कौन-कौन सी वैरायटीज हैं जिसको हम ऑटोक्लेव Binding Material में डालेंगे। हम जो ऐसा Binding Material, ऐसा सीमेंट बेसिकली जिसके अंदर सैंड की मात्रा ज़्यादा हो, जैसे कि सिलिका जिसके अंदर सिलिका कंटेंट ज़्यादा होता है, जैसे कि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जिसमें सिलिका कंटेंट की मात्रा ज़्यादा होगी, that particular that particular cement will come under the category of autoclave binding material. समझे? सो टोटली हमने तीन ब्रॉडर कैटेगरीज में Binding Material को क्लासिफाई किया है और उसी में ये सारे के सारे Binding Materials आ जाते हैं। सो, यहाँ पे हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है। दोस्तों, हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि नेचुरली हमारे एनवायरनमेंट में Limestone प्रेजेंट होता है, but not the lime. Lime manufacture करने के लिए हमको Limestone को हाई टेम्परेचर पे बर्न करना पड़ता है, जिस प्रोसेस को हम बोलते थे कैल्सिनेशन। सो बेसिकली हमारे एनवायरनमेंट में तरह-तरह के सोर्सेज अवेलेबल होते हैं जहां से हम Limestone को लेकर और उनको बर्न करते हैं lime मैन्युफैक्चर करने के लिए। तो ऐसे ही कुछ सोर्सेज के बारे में अब मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा। देखिए बच्चों, बेसिकली तीन प्रकार के सोर्सेज होते हैं जनरली जहां से हम Limestone को पाकर और उनसे फर्दर lime मैन्युफैक्चर करते हैं, जिनमें सबसे पहला टाइप है कैल्साइट और मैग्नेसाइट Limestone. ये एक ऐसी कैटेगरी है Limestone की जिसमें बेसिकली कैटेगरी या आप कह सकते हैं कि परसेंटेज अवेलेबल होती है कार्बोनेट्स की। There may be carbonates of calcium और there may be carbonates of magnesium. Generally जब किसी Limestone में ज़्यादा मात्रा में कार्बोनेट्स मौजूद हों कैल्शियम के, तो उसको हम कैल्साइट Limestone बोलेंगे। और जिस Limestone में अगर कार्बोनेट्स मौजूद हो ज़्यादा मात्रा में मैग्नीशियम के, तो उसको हम डोलोमेटिक Limestone बोलेंगे। और ये जनरली पाए जाते हैं कहाँ से? जो माउंटेन्स की चट्टानें होती हैं, जो स्टोन्स होते हैं, वहाँ से जनरली इसको मैं इनको ऑब्टेन किया जाता है और फर्दर फिर वहाँ से हम lime मैन्युफैक्चर करते हैं। और इस पर्टिकुलर कैटेगरी से जो हमको lime मिलता है उसको हम, हम जनरली कंस्ट्रक्शनल वर्क के लिए यूज़ करते हैं, चाहे वो सुपर स्ट्रक्चर बनाना हो, सब स्ट्रक्चर बनाना हो, चाहे इसको यूज़ करना हो कंस्ट्रक्शनल वर्क में फॉर द कंस्ट्रक्शन। अब इसके अलावा दूसरी कैटेगरी है कंकर lime, जिसको हम स्टोन lime भी बोलते हैं, यानी कि स्टोन Limestone या कंकर Limestone. ये जनरली कहाँ से पाया जाता है? हम जब अर्थ को डग करते हैं, यानी कि मिट्टी को एक्सकवेट करते हैं, तो वो कंकर पत्थर जो निकलते हैं धरती में से, उनसे जो हमको lime मिलता है उसको बोला जाता है कंकर lime. और ये बेसिकली इम्प्योर फॉर्म होती है Limestone की, यानी कि इससे जो lime हमें मिलेगा that will be impure in nature. और साथ ही साथ इससे हम क्या यूज़ लेते हैं फर्दर, इसको यूज़ किया जाता है फर्दर कंस्ट्रक्शनल वर्क में इन द सब स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शन।
इसको कभी भी आप वाइट वॉशिंग के लिए या आप ओर्नामेंटल वर्क्स के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं। और अब थर्ड कैटेगरी की बात करेंगे जहां से हम लाइमस्टोन को लाकर फर्दर lime मैन्युफैक्चर करते हैं, और वो कैटेगरी है सी शेल्स, यानी कि जो सी वाटर के अंडर जो पत्थर होते हैं या जो शेल्स होते हैं या जो एनिमल्स सिक्रीट करते हैं कैल्शियम कार्बोनेट, उसको बोला जाता है सी शेल लाइमस्टोन। और ये एक ऐसी कैटेगरी है लाइमस्टोन की जो प्योर फॉर्म में होती है। इसके फर्दर एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि वाइट चॉक, कोरल्स। और ये जो कैटेगरी है लाइमस्टोन की, इसको फर्दर हम यूज़ करते हैं वाइट वॉशिंग में या फर्दर ओर्नामेंटल वर्क्स में। और इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में, यानी कि ये एक ऐसा लाइमस्टोन का एक सोर्स है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में lime प्रेजेंट होता है, यानी कि इसमें इम्प्योरिटी बहुत कम होती है। और इसको फर्दर हम यूज़ करते हैं उन पर्पस के लिए जहाँ पे हमको सिर्फ और सिर्फ lime की ज़रूरत होती है, जैसे कि वाइट वॉशिंग, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, या ओर्नामेंटल वर्क्स के लिए। समझे? सो, ये बेसिकली तीन कैटेगरीज हैं जहां से हम एक्चुअली में फाइंड आउट करते हैं लाइमस्टोन को और फर्दर मैन्युफैक्चर करते हैं lime को। अगर आप लोगों को ये सवाल पूछा जाए कि ऐसा कौन सा सोर्स है जो सबसे प्योर होता है लाइमस्टोन का, तो आप बोलेंगे वाइट चौक या कोरल्स। और अगर आपको कोई बोले कि which is the impure form of limestone, तो आप बोलिएगा कंकर lime. समझे? तो बच्चे, इसी लाइमस्टोन के सोर्सेस के बेसिस पे आप लोगों को ये मालूम चला कि लाइमस्टोन जब नेचर में पाया जाता है तो उस पे lime की बजाय उसमें इम्प्योरिटीज़ भी मौजूद होती हैं। उन्हीं इम्प्योरिटीज़ को हम कुछ हद तक रिमूव करते हैं by the process of calcination. So इसी को डिस्कस करेंगे हमारे इस नेक्स्ट टॉपिक में, that is constituentsoflimestone. इसको आप काफ़ी जगह पर इस नाम से भी जानेंगे, impurities in the limestone. Actually में इम्प्योरिटीज़ ही तो होती हैं लाइमस्टोन में। अगर हम lime के अलावा बाकी सभी के सभी इंग्रेडिएंट की बात करें तो वो इम्प्योरिटीज़ ही होती हैं, बट उन इम्प्योरिटीज़ में भी कुछ कुछ इंग्रेडिएंट्स हमारे काम के होते हैं और कुछ काम के नहीं होते। तो इन सभी के बारे में वन बाय वन डिस्कस करेंगे। बट उससे पहले आप लोगों को तीन प्रॉपर्टीज़ के बारे में मालूम होना चाहिए, जो कि हम हमारे लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। सबसे पहली प्रॉपर्टी है हाइड्रोलिसिटी। आप जानते हैं हाइड्रोलिसिटी एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से कोई मटेरियल वाटर की प्रेजेंस में या जहां पे प्रॉपर एयर सर्कुलेशन ना हो वहां पर भी स्ट्रेंथ और हार्डनेस अचीव करे तो उसको बोला जाता है हाइड्रोलिसिटी।
और व्हाट इज सेटिंग? सेटिंग के बारे में भी आपको मालूम होना चाहिए। सेटिंग का मतलब है कि अगर हमने किसी एक मटेरियल के साथ और वाटर के साथ एक पेस्ट बनाया है तो उस पेस्ट में से जैसे जैसे मॉइस्चर इवेपोरेट होगा over the period of time, तो वो अगर स्ट्रेंथ और हार्डनेस अचीव करे तो उसको बोला जाएगा सेटिंग। और साथ में एक तीसरी प्रॉपर्टी है जिसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए, वो है स्लेकिंग। स्लेकिंग के बारे में मैंने एक वीडियो आप लोगों को दिखाया था बाकायदा, जिसमें कि हमने lime को जब लाइमस्टोन को जब हमने वाटर में डाला तो क्या हुआ कि उसमें से हीट प्रोड्यूस हुई और वो हीट धीरे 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 कम होती चली जाती है। तो जो एक ऐसी प्रोसेस जिसमें हमारा जो लाइमस्टोन है बुझता चला जाता है, यानी कि उसका स्पार्कलिंग कम होता चला जाता है, तो उस प्रोसेस को बोला जाता है slaking. In simple words, slaking is the reaction between lime and water due to which further calcium hydroxide is formed. समझे बात को? अब ये तीनों प्रोसेस या तीनों इन अगर जो प्रोसेसेस के बारे में मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किया है, अगर इनके बारे में आपको मालूम है तो आप फर्दर ये समझ पाएंगे कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं या इम्प्यूरिटीज़ होती हैं लाइमस्टोन के अंदर, उनका क्या रोल है। तो चलिए वन बाय वन सभी को डिस्कस करते हैं। दोस्तों, हमारे लाइमस्टोन में अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स या कॉन्स्टिट्यूएंट्स मौजूद होते हैं, जैसे कि carbonates of calcium and magnesium, इसके अलावा clay, silica, iron compounds, carbon compounds, sulphates and alkali. ये सभी के सभी इंग्रेडिएंट्स हमारे लाइमस्टोन में मौजूद होते हैं। लेकिन हमको चाहिए क्या? हमको चाहिए कार्बोनेट्स ऑफ कैल्शियम, जिसके थ्रू फर्दर हम lime मैन्युफैक्चर करते हैं। लेकिन जो बाकी के इंग्रेडिएंट्स हैं हमारे लाइमस्टोन में, इनकी मात्रा को जितना ज़्यादा प्रॉपर अमाउंट में रखें तो ये सही रहेगा, otherwise they will create harmful effects on our lime जो कि हम मैन्युफैक्चर करेंगे। सो इन सभी को हम एज अ इम्प्योरिटी कंसिडर करते हैं। सो इन्हीं के बारे में ही वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे। हम ऑलरेडी lime के बारे में तो जान ही चुके हैं, यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट का क्या रोल है जिसके थ्रू हम फर्दर lime मैन्युफैक्चर करते हैं। तो मैं आप लोगों को lime के बारे में यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ, जो कि हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन हम मेनली यहाँ पर इम्प्योरिटीज़ के बारे में डिस्कशन करेंगे, जो कि सबसे पहला है मैग्नीशियम कार्बोनेट। हमारे लाइमस्टोन में मैग्नीशियम कार्बोनेट का एक्चुअली में क्या इफेक्ट होता है ये मैं आप लोगों को बताता हूँ।
इसकी वजह से स्ट्रेंथ ज़्यादा आती है, यानी कि स्ट्रेंथ प्रॉपर्टीज़ प्रोवाइड करने का काम करता है मैग्नीशियम कार्बोनेट। लेकिन इसकी वजह से जो हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज़ हैं 5% तक तो अच्छी आती हैं, लेकिन जैसे ही अगर मैग्नीशियम कार्बोनेट 5% से ज़्यादा होगा तो इसकी वजह से हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज़ जो हैं या हाइड्रोलिसिटी की जो प्रॉपर्टी है हमारे lime की, उस पर हार्मफुल इफेक्ट होने लग जाता है, यानी कि मॉइस्चर की प्रेजेंस में वो सेट नहीं हो पाता। और साथ ही साथ इसकी वजह से जो स्लेकिंग होती है lime की, उस पर भी अफेक्ट होता है हार्मफुल। तो इसीलिए ये बोला जाता है कि मैग्नीशियम कार्बोनेट अगर हमारे Limestone में प्रेजेंट है तो it should not be present more than 5%। अगर ये 5% तक मौजूद है तो it will provide the strength properties, it will provide the hydraulic properties और it will provide the setting properties. Actually में हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज और सेटिंग प्रॉपर्टीज आपस में मिले जुले हैं। जैसे ही हाइड्रोलिसिटी का मतलब क्या है, मॉइस्चर की प्रेजेंस में सेट होना, यानी कि हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज का मतलब सेटिंग भी अचीव होना होता है। तो magnesium carbonate provides the strength properties, hydraulic properties and setting properties, but not the slaking property. Slaking का मतलब जानते हैं ना क्या होता है? Slaking means the reaction of lime with water, जिसकी वजह से फर्दर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है। लेकिन जब मैग्नीशियम कार्बोनेट मौजूद होगा तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनने की बजाय कोई और ही कंपाउंड बन जाता है, इसीलिए ये स्लेकिंग प्रोसेस में एक एक्चुअली इंटरफेयर करता है, इसीलिए इसकी मात्रा 5% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। समझे बात को? अब आप लोगों को मैं बताता हूँ सेकंड इंग्रेडिएंट या सेकंड इम्प्योरिटी के बारे में, that is clay. It is the most important impurity which is present in our limestone. Limestone में बेसिकली जो ये इम्प्योरिटी है क्ले की, हर किसी अगर सोर्स की बात करें Limestone की, तो सभी सोर्सेस में इसकी जो रेंज है लगभग 5% से 30% के बीच में होती है। 5 से 30% के रेंज में क्ले मौजूद होता है अलग-अलग सोर्सेस में। अगर क्ले परसेंट, एक्चुअली क्ले की खुद की ये प्रॉपर्टी है कि ये अगर मॉइस्चर के कांटेक्ट में आएगा तो it will lose its strength properties, इसकी जो स्ट्रेंथ है वो लूज हो जाएगी, बहुत कम हो जाएगी। लेकिन अगर जैसे जैसे इसमें से मॉइस्चर रिमूव होता है या इवेपोरेट होता है तो ऑन ड्राइंग, सूखने पर क्ले बहुत हार्ड प्रॉपर्टीज या स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। लेकिन अगर ये हमारे Limestone में प्रेजेंट है 5 टू 30% की रेंज में, तो it will provide hydraulic properties. लेकिन हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज जो हैं हमारे क्ले की ये एज अ इंडिविजुअली अगर हमारे सिर्फ लाइमस्टोन में ज़्यादा मात्रा में मौजूद हो, यानी कि 90% या 95% या 80% के करीब क्ले प्रेजेंट होगा लाइमस्टोन में, तो इसकी वजह से हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज बिल्कुल ख़राब हो जाएंगी और मॉइस्चर की प्रेजेंस में हमारा लाइमस्टोन सेट नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर क्ले की परसेंट 5 टू 30% की रेंज में होती है लाइमस्टोन में, तो it will provide better hydraulic properties, यानी कि हाइड्रोलिसिटी की जो प्रॉपर्टी है हमारे लाइमस्टोन की अच्छी अचीव होती है if the clay content is between 5 to 30%, और इसी की वजह से सेटिंग भी अच्छी आती है। But it interfere in the slaking process of lime with water. इसीलिए हमारे क्ले का क्या रोल है लाइमस्टोन में, it provides the hydraulic properties, also setting properties, but not the slaking property. ठीक है जी, चलिए अब ऐसा ही एक और इंग्रेडिएंट है जिसको हम बोलते हैं सिलिका या सिलिकेट्स। एक्चुअली में हमारे लाइमस्टोन में सिलिकेट्स प्रेजेंट होते हैं या तो कैल्शियम के, मैग्नीशियम के या आयरन के। इन सभी सिलिकेट्स का एक्चुअली में क्या रोल है कि they provide the hydraulic properties, they provide the setting properties but not the slaking properties, जो कि एक्चुअली में सिमिलर है क्ले के साथ। एक्चुअली में इसकी जो परसेंटेज है सिलिका की, सिलिका एक्चुअली में क्या होता है, सिलिका इज अ सैंड, और क्ले क्या होता है, clay is soil in the very fine content. बहुत फाइन टेक्सचर में जब हमारे लाइमस्टोन में सॉइल प्रेजेंट होगा तो उसको क्ले बोलेंगे, ठीक है जी। और सैंड क्या होती है, sand is the large particles of the soil, जो हमारे अगर लाइमस्टोन में प्रेजेंट होंगे they will interfere in the slaking process. और बेसिकली इसकी जो परसेंटेज है सिलिका कंटेंट की 10 से 15% की रेंज में होनी चाहिए। सभी के सभी सोर्सेज में लाइमस्टोन के ये जो परसेंटेज है सिलिका कंटेंट की ये पाँच टेन टू फिफ्टीन परसेंट की रेंज में होती है। अगर ये ज़्यादा मात्रा में होगा फ्री सिलिका तो it will interfere even in the hydraulic properties, setting properties and slaking properties. लेकिन अगर ये 10 से 15% की रेंज में है तो it will provide better hydraulic properties to the limestone and setting properties but not the slaking properties. समझे बच्चों? अब आप लोगों को नेक्स्ट इंग्रेडिएंट या इम्प्योरिटी के बारे में मैं बताना चाह रहा हूं, वो है आयरन कंपाउंड्स। बेसिकली हमारे लाइमस्टोन में जो आयरन के कंपाउंड्स मौजूद होते हैं वो या तो प्रेजेंट होंगे in the form of oxides और in the form of carbonates और in the form of sulphides. अगर ये हमारे लाइमस्टोन में सल्फाइड्स की फॉर्म में प्रेजेंट होंगे तो they will provide detrimental effect, यानी कि harmful effect on our limestone.
इसी वजह से जब भी हमारे लाइमस्टोन में सल्फाइड्स प्रेजेंट होंगे आयरन के, यानी कि आयरन पायराइट्स प्रेजेंट होंगे, जिसको हम केमिकल फॉर्मूले के तौर पर देखते हैं F S two, F E S two, F E S two की फॉर्म में जब सल्फाइड्स प्रेजेंट होंगे हमारे लाइमस्टोन में तो हम उसको रिजेक्ट कर देते हैं। लेकिन अगर हमारे लाइमस्टोन में अगर आयरन के ऑक्साइड्स प्रेजेंट हैं या आयरन के कार्बोनेट्स प्रेजेंट हैं तो they will form a complex silicates, जो कि हमारे लाइमस्टोन के लिए बेटर क्वालिटीज प्रोवाइड करते हैं in the form of hydraulic properties. समझे? तो इसकी जो परसेंटेज है आयरन कंटेंट की वो लगभग 2 से 3% की रेंज में अगर है तो it will provide better hydraulic properties in our limestone. लेकिन अगर ये ज़्यादा मात्रा में है तो इसके सल्फाइड्स भी बनते हैं जो कि हार्मफुल इफेक्ट क्रिएट करते हैं सभी प्रॉपर्टीज़ पे, इवन हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज़ पे, सेटिंग प्रॉपर्टीज़ पे और स्लेकिंग प्रॉपर्टीज़ पे। इसीलिए इसकी परसेंटेज पे प्रॉपर हमको ध्यान रखना होता है कि 2 से 3% की रेंज में हो। अब नेक्स्ट है कार्बोनेशियस कंटेंट या कार्बन कंटेंट। हमारे लाइमस्टोन में कार्बन कंटेंट एक्चुअली में बेसिकली होता नहीं है, लेकिन अगर हो तो it will create harmful effect on our limestone. बस इतना बात आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट है दोस्तों सल्फेट्स। सल्फेट्स एक्चुअली में लाइमस्टोन में एंटर करता है या तो सोइल के थ्रू या रेन वाटर के थ्रू। अगर ये हमारे लाइमस्टोन में बहुत कम मात्रा में मौजूद है तो it will harmfully affect the slaking property of the lime, but it will enhance the setting property of lime. और लास्ट है अल्कली। बच्चों अल्कली हमारे लाइमस्टोन में अगर 5% से ज़्यादा है तो इसकी वजह से हार्मफुल इफेक्ट्स क्रिएट होते हैं, यानी कि ई फ्लोरेसेंस क्रिएट होती है, जो कि आप जानते ही हैं, हम ऑलरेडी सीमेंट चैप्टर में पढ़ चुके हैं इसका क्या नुकसान होता है। लेकिन अगर हमारे लाइमस्टोन में अल्कली 5% से कम है तो इसकी वजह से अच्छी हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज भी आती हैं, समझे? सो, हम सभी के सभी इम्प्योरिटीज़ के बारे में वन बाय वन डिस्कस कर चुके हैं। आप लोगों को इस टॉपिक से सवाल क्या पूछे जाएंगे, अब आपको ये नहीं पूछा जाएगा कि क्ले कंटेंट कितना होना चाहिए, सिलिका कंटेंट कितना होना चाहिए या आयरन कंटेंट की कितनी रेंज होती है लाइमस्टोन में। बेसिकली ऐसा सवाल आप लोगों को नहीं पूछा जाएगा। आपको बस ये मालूम रखना है कि इन सभी के सभी इम्प्योरिटीज़ का क्या रोल है, हार्मफुल वे में भी और बेटर वे में भी। जैसे जो मैग्नीशियम कार्बोनेट है, it provides the strength to the limestone. ऐसे ही silica content, clay content provides the hydraulic properties और setting properties to the limestone, लेकिन इनकी वजह से स्लेकिंग प्रॉपर्टीज डाउन होती हैं। तो ये सभी के सभी पॉइंट्स को आपको याद रखना है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, समझे?
सो, इन सभी के सभी टॉपिक्स को जो आपको मैंने आज पढ़ाए हैं, इनके बेसिस पे आप लोगों को जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो आप अब सोल्व कीजिए।